Hello, welcome all of you. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का topic, role of ethnicity in Indian politics. So role of caste and class हमने ऑलरेडी कवर कर चुका है इसके पहले, एंड वो यूट्यूब में डला हुआ है, तो वहाँ से जाके आप उनको भी कवर कर सकते हैं। एंड आज जो हम टॉपिक में बेसिकली कवर करने वाले हैं वो बेसिक से हम शुरू करेंगे कि Ethnicity होता क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, एंड then हम कैरेक्टरिस्टिक भी समझेंगे कि Ethnicity के कैरेक्टर क्या है, एंड इसके बाद लेटेंट और मैनिफेस्ट आइडेंटिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। And after that emergence of India as a nation. So जब इंडिया नेशन बन रहा था तो Ethnicity का क्या रोल था Indian Politics में, वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे। एंड झारखंड मूवमेंट को हम समझने की कोशिश करेंगे कि उसका रिजल्ट्स क्या थे, उसके आउटकम क्या थे, एंड कैसे Ethnicity Indian Politics में इम्पैक्ट करती है। उसका एक बहुत अच्छा मूवमेंट था, बहुत अच्छा एग्जाम्पल था झारखंड मूवमेंट, तो उसको भी हम जानने की अभी कोशिश करेंगे। एंड then हम फैक्टर्स जानेंगे कि इथनिक अनरेस्ट जो इंडिया में है उसके क्या-क्या फैक्टर्स हैं, एंड ये हम खत्म करते हुए इंडियन स्टेट का रिस्पॉन्स, इंडियन गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, ये सब जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। चलिए तो क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप MPPSC Civil Services Examination की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, एंड आप हमारा टारगेट 2021 बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका focus prelims plus mains combine रहेगा। इस कोर्स की वैलिडिटी जो है वो 1 ईयर है एंड फीस भी बहुत कम ही है। सो, सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो हम ये समझें कि Indian Politics में Ethnicity का रोल क्या है, उससे पहले हमें ये समझना जरूरी है कि Ethnicity की डेफिनेशन क्या होती है, Ethnicity का मतलब क्या होता है। तो अगर हम लूज टर्म्स में देखें तो रेस से हम एक Ethnicity का मतलब समझ सकते हैं, पर जैसा कि मैंने बोला कि लूज टर्म्स में, सो ये जरूरी नहीं है कि इथनिक ग्रुप में रेशियल ओवरटोन हो ही, किसी कल्चरल बेसिस में, किसी लैंग्वेज बेसिस में भी इथनिक ग्रुप हो सकते हैं। एंड ये जो डेफिनेशन है ये भी अब धीरे-धीरे चेंज होते जा रही है। एंड मॉडर्न टाइम्स में अगर हम बात करें तो इथनिक, इथनिक ग्रुप का बेसिकली मतलब होने लगा है कि एक जो ग्रुप है कोई, उसमें कुछ पीपल्स जो है सबकॉन्शियस हैं एंड वो अपने आप को मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटी बता के गवर्नमेंट के सामने डिमांड रखते हैं कि उनके ग्रुप का, इथनिक ग्रुप का अपलिफ्टमेंट हो सके जिससे, राइट। सो अगर हम Ethnicity के कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो Ethnicity किसी में भी हो सकती है, जैसे कि caste, language, religion, region etcetera. और जो सोसाइटी में हमें inequality of power in terms of sharing power, अगर हमें इनइक्वालिटी देखने को मिलती है सोसाइटी में, तो उसके वजह से दो इथनिक ग्रुप में कॉन्फ्लिक्ट होता है। एंड इसके अलावा Ethnicity के बेसिस में सोशल मोबिलाइजेशन भी होता है। सोशल मोबिलाइजेशन के अलावा अगर हम दूसरी बात करें तो पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन भी होता है। इसलिए हमारी कंट्री में खासकर अगर ग्रास रूट में डिसकंटेंट नहीं है तो भी कई जगह में हमें Ethnicity के मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन के लिए अगर थोड़ी सी भी फीलिंग्स ग्रास रूट में है तो उसका पॉलिटिकल एडवांटेज उठाने के लिए पॉलिटिशियंस उसको वोट बैंक की राजनीति में कन्वर्ट कर देते हैं एंड वो एक मूवमेंट इंडियन स्टेट के सामने दिखने लगता है, राइट। एंड इसके अलावा हम बात करें तो अनइवन डेवलपमेंट कि कुछ सिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई, कुछ एरियाज ट्राइबल बेल्ट्स का डेवलपमेंट ही नहीं हुआ या वहाँ पे उनके अकॉर्डिंग डेवलपमेंट नहीं हुआ, ये सब जो होता है ये सब एथनिक मूवमेंट का कारण बनता है। ओके, सो एथनिक ग्रुप का फोकस ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? तो देखिए, अगर हम पॉलिटिकल साइंस में रियलिस्टिक व्यू से बात करें तो किसी भी मूवमेंट का, किसी भी ग्रुप का इस बेसिस में पार्टिसिपेशन होता है कि उनका इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स में कितना शेयर है, राइट। सो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक वे में कितना उनका शेयर है, अगर ज़्यादा है तो ग्रुप्स बनते हैं उसको बचाने के लिए और अगर कम है तो ग्रुप्स बनते हैं उसको पाने के लिए, ठीक है, राइट। और हम ऑफन ये देखने को मिलता है ज़्यादातर कि ग्रुप्स जो हैं वो लैंग्वेज, कास्ट, रिलीजन, रीजन को एक मुद्दा बनाते हैं ग्रुप को मोबिलाइज करने के लिए एंड गवर्नमेंट के सामने अपनी अपनी डिमांड रखने के लिए। Okay, so latent and manifest identity के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम बहुत सरल शब्दों में इसको समझने की कोशिश करते हैं। सो देखिए, कोई भी इंडिविजुअल है, कोई भी इंसान है, तो उसकी एक आइडेंटिटी नहीं होती सिर्फ, उसकी बहुत सारी आइडेंटिटी होती है, राइट। और पर दिक्कत यह है कि सारी आइडेंटिटी एक साथ दिखती नहीं है। ओके, सो आप बोलेंगे कि कैसे? सो देखिए, फॉर एग्जाम्पल अगर एक for example just for example Hindu Rajput है कोई एंड ये ओबीसी में भी आते हैं कई जगह। ओके, सो कब वो हिंदू राजपूत बताएँगे अपने आप को और कब ओबीसी बताएँगे, ये सिचुएशन सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। देखिए, इंसान बहुत समझदार होता है, इंसान जो कॉमन मैन है इंडिया का वो बहुत समझदार है, वो अपने अकॉर्डिंग अपनी आइडेंटिटी चेंज करता रहता है। तो जब वो शादी के लिए जब प्रपोजल आएगा या जाएगा उनकी तरफ से, तो वो अपने आप को बताएँगे कि मैं हिंदू राजपूत हूँ। लेकिन जब इकोनॉमिक बेसिस में जब जॉब की बात आएगी, जब पेपर वगैरह में बात आएगी, तो वो अपने आप को बताएँगे कि भाई हम ओबीसी हैं रिजर्वेशन के बेनिफिट के लिए। ओके, सो मैंने जो बोला कि इंसान की आइडेंटिटी बहुत सारी होती है लेकिन एक वक्त में हमें एक ही दिखती है। सो जो बहुत सारी आइडेंटिटी होती है उसे लेटेंट बोला जाता है, जो कि सारी आइडेंटिटी इंसान के अंदर है, बट जो हमें दिख रही है as at the point of the time, so वो होती है मैनिफेस्ट आइडेंटिटी। ओके, सो और इन अगर अपन दूसरे कॉन्सेप्ट की बात करें कि plurality and larger identity. Okay, so India देखिए, इंडिया बहुत प्लूरल कंट्री, बहुत सारे कल्चर, बहुत सारा आ, हमें अलग अलग रीजन देखने को मिलते हैं। ओके, बट एक हमारी जो एक बिगर आइडेंटिटी है वो क्या है, जो हम सबको एक साथ बांधे रखती है, जो हम सबको एक साथ बताती है, वो है इंडिया।
and we are Indian. Okay, so ये हमें याद रखना है कि हमारी एक जो लार्जर आइडेंटिटी है वो इंडियन है। जितनी भी हमारी सोसाइटी अलग हो बट एक जो हमारी लार्जर आइडेंटिटी है वो इंडियन है। ओके, सो ये दो कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गए। एंड चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद। तो देखिए अगर हम बात करें Ethnicity के रोल की, जब India as a nation emerge हो रहा था, सो देखिए एंशिएंट टाइम से ही इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बहुत सारे ग्रुप्स रहे, बहुत सारे अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग रहे एंड इसके अलावा बहुत सारे हमें कल्चर भी अलग-अलग देखने को मिलते हैं, डिफरेंट पैटर्न्स ऑफ कल्चर जिसको हम बोल सकते हैं, सो वो हमें अलग-अलग देखने को मिलते हैं। लेकिन हम इतनी सदियों से साथ में रह रहे हैं फिर भी कुछ डिफरेंसेस हैं जिसको हम अभी तक ख़त्म नहीं कर पाए हैं। कोशिश जारी है, धीरे-धीरे हम ख़त्म कर रहे हैं उसको, बट अभी भी कुछ डिफरेंसेस हैं जिसकी वजह से हमें कभी-कभी सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं, राइट। और इसकी वजह क्या है? इसकी एक मेन वजह है कि हमेशा से इंडिया एक रूल में नहीं रहा। हाँ, बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट आए हैं जिसमें कि पूरा का पूरा इंडिया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट एक पॉलिटिकल यूनिट के अंदर आया है। जैसे कि अगर हम बात करें अशोका द ग्रेट के अंदर आया है, उसके बाद अगर हम बात करें तो मुगल्स एंड उसके बाद अगर हम बात करें तो English. Okay, so ancient India में हमें जो संस्कृत लैंग्वेज है उसने एक ब्रिज बांधने का काम किया था पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। यही काम उर्दू ने किया था मुगल्स के टाइम और यही काम इंग्लिश ने किया था ब्रिटेन के टाइम। ओके, सो इसके बाद आ, 1957 का जो फर्स्ट इंडिपेंडेंस मूवमेंट हुआ एंड उसके बाद जब हमारे नेशनलिस्ट को समझ में आया कि कैसे ब्रिटिश से आज़ादी मिल सकती है, और इसके बाद जो धीरे-धीरे कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ एंड जो Ethnicity थी वो भी अपना धीरे-धीरे रोल प्ले करते गई मासेस में। बट जो एक एलाइट क्लास थी, जो एक पॉलिटिकल क्लास थी, जो एक मिडिल क्लास थी, उनको समझ में आ गया था पूरे देश को अगर एक रखना है सो अभी से धीरे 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 इसका सब प्लानिंग करना पड़ेगा। तो उन्होंने उस तरह से प्लान किया, उस तरह से महात्मा गांधी ने मासेस को मोबिलाइज किया। सभी जो लीडर्स थे वो अपनी अपनी रीजनल आइडेंटिटी को भुला के एक इंडियन आइडेंटिटी के अंदर आ गए। एंड इसी के बाद जो हमारे देश ने आज़ादी छीन के ली ब्रिटिशर्स से, उसके बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल का भी बहुत बड़ा रोल रहा सारे इंटीग्रेशन में प्रिंसली स्टेट के। एंड जो अब हमारा नेशन है वो हमारे सामने है, अभी भी हमारे साथ बहुत, हमारे सामने बहुत सारे चैलेंजेस आ जाते हैं जिसको गवर्नमेंट जिसके साथ डील करती है। एंड धीरे धीरे with the help of education and positive environment हम धीरे धीरे सारे डिफरेंसेस को ख़त्म कर रहे हैं, राइट। चलिए समझने की कोशिश करते हैं जो एथनिक अनरेस्ट है इंडिया में उसके मेजर फैक्टर्स क्या हैं। ओके, तो सबसे पहले तो प्लूरल सोसाइटी, हमने ऑलरेडी बात की कि इंडियन जो सोसाइटी है बहुत ज़्यादा प्लूरल है एंड इसके अलावा अलग-अलग लैंग्वेजेस यूज होती हैं। ओके, सो इसी के टर्म्स में कभी-कभी एथनिक कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिल जाते हैं। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो अनइवन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये भी हमने बात की कि अलग-अलग इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है, तो जिसकी वजह से जहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हुआ वहाँ पे एक ग्रास रूट डिसकंटेंट आता है और कभी-कभी पॉलिटिशियंस भी उस बात का फायदा उठा लेते हैं, इसकी वजह से वो बढ़ जाता है। ओके, इसकी वजह से भी हमें इथनिक अनरेस्ट देखने को मिलता है। और जैसा कि हमने बात किया politicization of caste and region, so इसकी वजह से भी इथनिक कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिले हैं इंडियन इंडिपेंडेंट हिस्ट्री में। ओके, इसकी वजह एंड इसके बाद fear among minorities, so minorities के अंदर जो एक सेपरेशन का एक फियर है और रहता है, उसकी वजह से भी हमें इथनिक कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, एंड इसके अलावा जो ट्राइब्स में जो फीलिंग है कि ट्राइब्स का देखिए मानना क्या है, जो ट्राइबल बेल्ट में उनका मानना है कि वो जो ज़मीन है पूरा वो उनकी है और वो अपने हिसाब से रूल करेंगे, जबकि गवर्नमेंट जब वहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लगाती है बट उसकी वजह से उनको दिक्कत होती है। ठीक है, वो ये मानने को तैयार नहीं है। और जब तक देखिए अगर कोई मान रहा है कि उनकी वो पूरी ज़मीन है, वो वहाँ रहते हैं, वो अपने हिसाब से वो करेंगे, सो उसमें अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर कर देगी तो सामने वाला क्या सोचेगा, वो तो सोचेगा कि गवर्नमेंट हमारे साथ गलत कर रही है। ओके, सो ऑब्वियसली इसकी वजह से भी हमें इतने कॉन्फ्लिक्ट बहुत सारे देखने को मिले, जिसमें कि झारखंड मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके रिजल्ट्स भी हमें देखने को मिले, एज झारखंड स्टेट बना। एंड चलिए वो हम आगे समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है झारखंड मूवमेंट। तो हम झारखंड मूवमेंट की बात करें अगर, तो झारखंड मूवमेंट एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है पॉलिटिक्स ऑफ Ethnicity का और role of ethnicity in Indian politics का, राइट। सो जो हमारा ट्राइबल बेल्ट है सेंट्रल इंडिया का, जिसके अंदर बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और अगर हम अभी के टर्म्स में देखें तो छत्तीसगढ़ भी, तो यहाँ पे जो झारखंड मूवमेंट था उसका राइज देखने को मिला था। ओके, और वो धीरे धीरे मूवमेंट जब डिसकंटेंट था वहाँ पे ग्रास रूट में कि उनकी ज़मीन छीनी जा रही है, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, पॉलिटिशियन नेगलेक्ट कर रहे हैं, तो इसकी वजह से मूवमेंट बना था। और वो बाद में जाके as a separate state on the basis of role of ethnicity in Indian politics, right. तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है झारखंड मूवमेंट हमारे सामने, अगर हम देखें कि Ethnicity का Indian Politics में क्या रोल है। ओके, तो देखिए अगर हम बात करें कि इथनो नेशनलिज्म क्या होता है, ठीक है, जो सो Ethnicity होती है और उसके बेसिस में जो एथनिक ग्रुप बनते हैं वो धीरे धीरे अगर ध्यान ना दिया जाए तो वो एक उनके अंदर एक नेशनलिज्म की फीलिंग आ जाती है, किस बेसिस में, Ethnicity के बेसिस में, राइट, जो धीरे धीरे हार्मफुल होती है किसी भी कंट्री की यूनिटी के लिए, राइट। जैसे कि अगर आप अपन एग्जांपल देखें जो खालिस्तान मूवमेंट चला था पंजाब में नाइनटीन सेवेंटीज़ के टाइम, नाइनटीन एटीज़ के टाइम, ठीक है, जो वो मूवमेंट देखें, अगर हम नागा मूवमेंट देखें नॉर्थ ईस्ट में, अगर हम आ, कश्मीर का मूवमेंट देखें, ओके, सो कश्मीर में भी देखिए बहुत सारे जो पॉलिटिशियंस वहाँ के हैं, तो कुछ पॉलिटिशियंस तो डायरेक्ट स्टेटमेंट दे देते हैं कि थ्री सेवेंटी और ऑल के ऊपर। सो देखिए ये सब ख़त्म करने की ज़रूरत है। बहुत अच्छा स्टेप जो गवर्नमेंट ने लिया था आर्टिकल 370 अबॉलिश करके, राइट। सो क्यों चाहिए भाई, मतलब नया अलग से एक स्टेट क्यों चाहिए, क्यों फीचर चाहिए, जबकि हमें हर बार वहाँ पे पाकिस्तान की बॉर्डर लगी हुई है, ठीक है। सो इसकी वजह से होता क्या है, धीरे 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 अगर 370 रहा था, उसके बाद धीरे धीरे नेशनलिज्म की फीलिंग, उसके बाद धीरे धीरे सेपरेटिज्म की, उसके बाद ये नेशनल यूनिटी नेशनल इंटीग्रिटी के लिए हार्मफुल होता है। अगर एक कंट्री है, एक रूल है, तो एक ही रूल में सारे स्टेट रहें, वो ज़्यादा सही होता है। ओके, चलिए तो सबसे पहले तो देखते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजन है और इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है Ethnicity को लेके। तो देखिए सबसे पहली बात तो है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने एथनिक डाइवर्सिटी को रिकॉग्नाइज किया है एंड इसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने ये भी फील किया कि जो लोग हैं, इंडियन सिटीजन हैं, उनके political, social, economic, cultural progress के बीच में Ethnicity ना आए, नेशनल इंटीग्रेशन के बीच में Ethnicity ना आए, ठीक है। तो क्या प्रोविजन दिए हैं गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के through? So universal adult franchise, जिसके अंदर की बिना कास्ट, रेस, रिलीजन को देखे सभी को एक जैसे वोट करने का अधिकार दिया गया है। ओके, इसके बाद स्टेट की बात करें अगर इंडियन स्टेट की, तो इंडियन स्टेट ने जो रोल अपनाया है वो एज अ रिफॉर्मिस्ट अपनाया है कि रिफॉर्म धीरे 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 रिफॉर्म होगा, एज अ रिफॉर्मिस्ट स्टेट उन्होंने अपनाया है रोल इंडियन स्टेट ने। एंड इसके बाद चलिए हम बात करते हैं कि क्या कुछ कंडीशंस बनती हैं और इंडियन स्टेट का उसमें रोल क्या होता है। ओके, चलिए तो अगर हम बात करते हैं कि इंडियन स्टेट का क्या रोल देखने को मिला है, क्या पॉलिसीज इंडियन स्टेट की देखने को मिली है कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर। ओके, सो सारी डिमांड जो कि सेसेशन तक नहीं है, सेसेशन से कम है, उनको आज़ादी पूरी दी जाती है व्यक्त करने के लिए, लेकिन अगर सेसेशनिस्ट डिमांड है तो उसको सप्रेस्ड कर दिया जाता है। अगर जरूरत पड़ी तो आर्म्ड फोर्सेस की मदद से भी, क्या मतलब है, आर्मी की मदद से भी सप्रेस्ड कर दिया है। ये हमें इंडियन हिस्ट्री में, इंडिपेंडेंट हिस्ट्री में देखने को भी मिला है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो रीजनल डिमांड्स की, तो रीजनल डिमांड्स लैंग्वेज और कल्चर बेसिस में अकोमोडेट कर ली जाती है, जो कि हमें हिस्ट्री में देखने को भी मिला है। और so land reorganisation commission and all, वो सब हमने ऑलरेडी देखा ही है। बट अगर रिलीजियस डिफरेंस के बेसिस में कुछ डिमांड है तो उसे बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। ओके, एंड इसके अलावा जो इथनिक डिमांड है वो अगर ग्रास रूट में, ग्रास रूट में आपका सच में डिसकंटेंट है, ज़्यादा है, और इसके अलावा वो पॉलिटिक्स के लिए नहीं है, सच में जो वहाँ के लोग हैं उनकी ज़रूरत है और उसकी वजह से कुछ अच्छा ही होगा, तब वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है। ओके, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोई नया स्टेट बनाना है या कुछ अलग पॉलिसीज इंप्लीमेंट करना, ये कोई इसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर वो रिलीजियस बेसिस में, अगर वो सेसेशन की बात करते हैं, अगर आ, सिर्फ ethnic view point of view से, तो एक्सेप्ट नहीं करती है गवर्नमेंट, राइट।
चलिए तो फिर जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए टॉपिक में, जो कि बहुत जल्दी अपलोड किया जाएगा। तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए एंड आपको कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो लाइक कर दीजिए, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए एंड आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं।